हम अपने जानने वालों की बातें कई बारी उनके बिना कुछ बोले समझ जाते हैं। मतलब वो हमसे कुछ भी नहीं कहते बट फिर भी हम समझ जाते हैं कि वो कब खुश हैं, कब वो एक्चुअल में दुखी हैं। सो, ये सब होता है सिर्फ और सिर्फ इसलिए क्योंकि हम उनसे इमोशनली कनेक्टेड होते हैं और हम उनको अच्छे से समझ पाते हैं। सो, आज इस वीडियो में हम ऐसे बात करने वाले हैं दस amazing psychological facts के बारे में। मैं हूँ हिमांशी और आप देख रहे हैं Miss Flip Flop. Number one, कई बार होता है ना कि जब भी हमें किसी की कोई बात बुरी लगती है फिर हम उसे टाल देते हैं कि चलो ठीक है भूल जाते हैं कोई बात नहीं। लेकिन क्या आपको पता है कि जब भी हमें किसी की कोई बात बुरी लगती है वो बात हम भूलने की कोशिश करते हैं बट हम कभी भी उसको एक्चुअल में भूल नहीं पाते और जैसे ही वो इंसान या उससे जुड़ी कोई बात हमारे सामने आती है वो बात हमें दोबारा से उतनी ही परेशानी और इतना ही स्ट्रेस देती है। नंबर टू, लोग आपकी अच्छी बातें, जो भी आपने कोई अच्छा काम किया है वो तो आपसे एक बार ज़रूर पूछ लेंगे कि क्या आपने सच में ऐसा काम किया है, लेकिन अगर वो आपके बारे में कुछ बुरा सुनते हैं या उन्हें आपके बारे में कोई बुरी बात पता चलती है तो वो कभी भी आपसे दोबारा पूछने नहीं आएंगे, भले ही वो एक अफवाह क्यों ना हो। नंबर थ्री, जो साइकोलॉजिस्ट हैं वो ये मानते हैं कि जब भी कोई बात हमें बहुत परेशान करती है, जिससे जिस भी वजह से हम बहुत स्ट्रेस में होते हैं, मतलब जो निगेटिव बातें होती हैं उन्हें लिख लिख कर एक डस्टबिन में फेंकना या जला देना, उससे हमारा माइंड जो है वो बहुत ज़्यादा रिलीफ फील करता है। नंबर फोर, ज़्यादा सवाल पूछना आपको लोगों में ज़्यादा पॉपुलर बनाता है या फिर आप कह सकते हो कि लोग आपको ज़्यादा पसंद करेंगे। लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आप ऐसे सिली क्वेश्चन करने लग जाओ कि लोग आपसे इरिटेट होने लग जाएँ। नंबर फाइव, लोग आपको इसलिए याद नहीं रखते कि जब आप उनसे मिले थे तो आपने उनसे क्या बातें की थी, क्या कहा था, बल्कि लोग आपको इसलिए याद रखते हैं कि आपने उनको उस टाइम कैसा फील करवाया था। नंबर सिक्स, हम उन लोगों की तरफ ज़्यादा अट्रैक्टेड होते हैं जिनसे हमारी जो म्यूज़िक की चॉइस है वो मिलती है। नंबर सेवन, कोई इंसान किसी दूसरे इंसान से अगर जलता है तो उसके पीछे मेन दो रीज़न होते हैं। पहला कि वो आपके जैसा बनना चाहता है, दूसरा कि वो कहीं ना कहीं आपसे ऐसी जगह पर लैक कर रहा है या आपके अंदर कोई ऐसी चीज़ है जो उसके पास नहीं है और वो आपको उससे सुपीरियर बनाती है। नंबर एट, अगर हम किसी की सच में फिक्र करते हैं तो जो उसका मूड होता है और हमारा मूड होता है डायरेक्ट कनेक्टेड होता है। अगर उसका मूड ख़राब होता है तो हम ऑटोमेटिकली अपने आप में सैड सा फील करने लग जाते हैं और पूरी कोशिश करते हैं कि उसे कैसे अच्छा फील कराया जाए। नंबर नाइन, अगर कोई आपसे कहता है कि आप बदल गए हो, अब आप पहले की तरह नहीं रहे, तो इसके पीछे 95% चांसेस है कि आप तो सेम हो, लेकिन आपने जो चीज़ें आप पहले करते थे जिनकी वजह से आपको कभी बुरा लगा या फिर आपको चोट पहुंची हो, वो आपने चीज़ें करना बंद कर दिया, खुद को दुख देना बंद कर दिया है। नंबर टेन, जो लोग ऑनेस्ट और स्ट्रेट फॉरवर्ड होते हैं उन लोगों के दोस्त बहुत ही कम होते हैं, मतलब गिनी चुनी संख्या में उनके दोस्त होते हैं। इसी के जस्ट उल्टा जो लोग बड़ी बड़ी बातें करते हैं, डींगे मारते हैं, उनके अच्छे खासे नंबर्स में दोस्त होते हैं। लेकिन फ़र्क यहाँ पे है कि जो ऑनेस्ट बंदा है उसका जो दोस्त होगा वो भी उसी की तरह ऑनेस्ट होगा और ज़रूरत पड़ने पर उसके काम आएगा, और भीड़ वाले बंदे भीड़ में ही कहीं खो जाते हैं। It's time for riddle. एक बार एक इलेक्ट्रिक ट्रेन जो होती है वो ईस्ट की तरफ बहुत ही स्पीड में जा रही होती है, उसकी स्पीड होगी seventy kilometre per hour something, okay. तो क्या आप मुझे बता सकते हो कि जो उसका धुआं होगा, ट्रेन का जो धुआं निकलता है वो किस डायरेक्शन में निकलेगा? So thank you so much guys video को देखने के लिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, रिडल का आंसर comment करके ज़रूर बताना, और अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो यार, और दोस्तों के साथ share कर देना। Thank you.